हाई दोस्तों वेल्कम टो मैं चैनल मेरा नाम है सिधार विमानी और दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं आपके साथ अबाउट मेकेन की आलू टिकी दोस्तों यह मैं की आलू टिकी जो बहुत ही फेमस है और सिर्फ 3 मिनिट में यह बन जाती है और दूस्तों मैंने अभी आलू टिकी में पीहजडी कर दी है क्योंकि मैंने आइटी सी का फ्रोजन अलू टिकी ट्राइए किया घर की अलू टिकी तो हम हर बार खाते ही है और अभी मैंने यह मैंकेन की अलू टिकी मंगाई है और दोस्तों जो फ्रोजन फूड़ है वो बहुत ही कम खाने चाहिए उसके रिजन किसी को ऐसे हम जैसे कॉमन में को पता नही सकते हैं उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है तो दोस्तों आज मैं आपके साथ बात करने वाला हूं मैं के आलू टिकी के बारे में और मैं आपको वापस बता देता हूं कि फ्रोजन फूड बॉड़ी के लिए अच्छा नहीं है बट वन्स इन वाइल आप खा सकते हैं यह मैं आपके यह आई टीसी की आलू टिकी खाए थी वो दो माई ने पहले खाए थी और दोस्तों यह जो अलू टिकी खाली है यह पैकेट खाली है क्योंकि हमने अल्रेडी बना लिए अल्रेड से के लिए रोग्राए थाए प्राए जेख अल्रेडेशनी के खाली है जह भी है यह ज़ दो सकते ही जाए ट गाया है झाल्राए जज़ोंकि टेख तोस्तों आहाईए इसाली है तो दोस्तों आपने देखा कैसे तीन मिनिट में आलू टिक्की बन गई है और हम आज उसको छोले के साथ खाने वाले हैं छोले टिक्की बहुत ही बढ़िया डिश है यह देखें यह ऐसे बनी है इतनी रेड नहीं ब्राउन है यह और चलिए आईए टेस्ट करके मैं आपको बताता हूं कि यह कैसी बनी है लिया है एक बार ऐसे खा लेता हूं और उसके बाद फिर मैं छोले के साथ खाऊंगा इसको मैं तो बहुत बड़ी आया जबर दस्त है क्रिश्पी भी है अब बहुत मस्त है एक चीज में बताना चाहता हो कि आइटीजी की जो आलू टिकी ती और यह अलू टिकी टेस्ट में सेम ही है बट बहुत ही मस्त है इसको अब छोले के साथ ट्राइ करते हैं मज़ा आगया दोस्तों मैंने मेरे राश वीडियो को मज़ाया था कि फ्रोजन फूड कुछ ना कुछ आपके पांस फ्रिज में होने ही चाहिए क्योंकि कभी-कभी बीन गुला है महमान आ जाते तो उनको देने के लिए गरम-गरम अच्छा पड़ता है और दोस्तों बस आज के लिए इतना ही मैं केन की आलू टिक की पीन मिनिट में इसको आप रैप के साथ कहिए चोले के साथ खाये या फिर ऐसे खाये बस खाये जरूर सो थैंक्यों बाइबाए और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज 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 मेरे चैनल को सब्सक्रा करिए बाइबाए थैंक्यों